Hello, what's up guys, my name is Vinod Bahadhu Thapa and today in this video we will see how to allow integration between Facebook and website in Hindi, so let's begin जी हाँ guys, तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि हम कैसे Facebook and website का integration कर सकते हैं, तो चलिए guys, शुरू करते हैं सबसे पहले guys, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Thapa Technical को सबस्क्राइब नहीं किया, तो प्लिस guys, इसको सबस्क्राइब कर लिजे, for all the awesome videos और आपको right side में एक red color का bell icon दिखाई देगा, एक घंटी दिखाई देगा, उसको hit कीजे, उसको click कीजे ताकि जो भी वीडियो में upload करू सबसे पहले notification आपको आजाए, और आपको खुझ से manually search ना करना पड़े, I know आप में से बहुत लोग सोच रहेंगे कि ये Facebook and website के बीच में ये integration allow करना मतलब क्या होता है, सबसे पहले तो आप directly example देखे, जब integration से पहले अगर आप अपने website का URL को अगर post करते हो ना Facebook में, तो वो कुछ इस तरिके से दिखता था, ठीके, आपको इस पर link पर click करोगे तो आप मेरे website पर पहुच जाओ गई यहाँ पर, लेकिन after integration आपने जो website बनाया है, ठीके, without integration देखे, Facebook का without integration कुछ ओ ऐसा दिखेगा, and then after integration वो ही same URL अगर आप paste करते हो, ये दिखे, तो आपको इसके साथ देखे, पूरा को पूरा एक box दिखाई दे रहा है, जहाँ पर अगर आप इस box पर, कहीं पर भी click करोगे, तो वो आपकी मेरे website पर चला जाएगा, तो है नहीं awesome है कि नहीं, जहाँ पर एक link आप यहाँ पर आपका website का title है, आपका website का description दिया रहा है, तो यहाँ पर लिखा ह then guys, वो कुछ इस्तिरगे से दिखाई देगा, else वो आपका ऐसा दिखाई देता है, ठीक है, अगर मैं आपको वापस दिखाऊ तो देखी, इसको मैं copy करता हूँ, ठीक है, यहाँ पर जाके, अगर simply, यहाँ पर मैं paste कर दूँगा, यह देखे guys, पेचिंग preview, देखा, तो यह possible है because of integration, तो आपको पता चल चुका होगा कि यह integration क्या है, और यह क्यों जरूरी है, और इसको mostly यह मतलब जो digital marketing होता है, उसके course में रखते है, बट एक web developer को भी यह आना चाहिए, ठीक है, तो देखे, अब हम integration कैसे कर सकते, उसको देख लेते हैं, ठीक है, तो आप यहाँ पर किया था, इसका मतलब यह कि 2010 से पहले अगर आप अपने website का link Facebook पे डालते थे, तो वो as it is link की आता था, अभी जर्च में आपको दिखाए कि आजकल कैसे आता है आपने integration, तो वो open graph जो एक property है, meta tag के अंदर, वो 2010 में introduced किया गया था, इससे होता यह था कि हम Facebook और अपने website के ब object on Facebook, मतलब Facebook जब आप यूज करें, अगर आप कोई भी Facebook के खुद के particular object पे जाते हो, या किस पे click करते हो, तो उस समय जो functionality हमें मिल रहा है, तो ही functionality अगर आप अपने website के साथ Facebook को integrate कर देते हो, then guys, वो आप इसको हासिल कर सकते हो by using open graph protocol, तो after Facebook, Facebook ने जब किया ऐसा, then हमारे पा तो उसका पूरा एक property जो उन्होंने mention किया है by default metatag के अंदर वो उनको दिखाई दे, तो उसे तरिके से after Facebook, Twitter and LinkedIn है उन्होंने भी ये अपना खुद का एक जो आप बोल सकते हो no property उन्होंने निकाला हो है, ठीक है, तो Twitter का तो आपने बहुत देखा होगा, Twitter card करके दिखाया ज इसके लिए, आपको सिर्फ करना इतना है कि आपको meta tag के अंदर ये दिखिया, meta property में आपको इस तरिके से oz type and then content होगा आपका website, and then again meta tag उसकी property में आपको लिखना है oz title, ये जो oz, oz बारवर ने, मैंने अब भी आपको बता है, वो है आपका open graph, तो type मतलब क्या, जो मैं य facebook को अभी जिसके साथ मैंने ये link जो डाला है, वो क्या है, एक website का link था, तो मेरा type क्या होगा website, इसलिए मैंने यहाँ पर लिखा है website, ठीक है, don't worry मैं आपको पुरा source code दिखाऊंगा, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है oz, url, तो मैंने वो लिखा होगा actual में, ठीक है, यहाँ पर साथ आपको clear ना दिखे, बोलके मैं आपको, मैंने वो ही code जो integration करने के लिए यूज करते हूँ, वो मैंने आपको यहाँ पर दिखाया हुआ है, तो देखे, उसके बात आता है कि आपके website का title, तो उसके लिए क्या है, oz, मतलब facebook के लिए आप ये काम करें फिलाल तो oz title में Thapa Technical आ गया, and then oz description में आपको का, इस आपका description लिखने है, जो आपको चाहते हो कि दिखाए दे, so want to be a web developer, तो अगर मैं यहाँ पर जाता हूँ, facebook में, just मैंने आपको starting में दिखा तो यहाँ पर देखे, want to be a web developer and technical geek, वो यही है, जो मैंने description के अंदर लिखा है, and then o oz url, thapatechnical.com, ठीक है, यह देखे, यहाँ पर thapatechnical.com दिखाए दे रहे, so यह मेरा url है, oz url, oz, title, oz, description, यह है, हमारा oz image, and then last my guys, oz site name, आपका website का नाम, again यह बहुत सारे है, ठीक है, यह जो मैंने दिखा, यह मतलब, यह must इतने होने ही चाहिए, ठीक, अगर आप image न अब ही जो दिखाया था, मेरे website का था, लेकिन उसके बहुत भी आपको और अच्छा दिखाया था, बोलके, meta के अंदर content में, यह लिग दिया, मैने title का नाम, I mean, मेरे website का नाम, पूरा url, and then property में oz url, फिर यहाँ पे oz title में यह, तो guys बस आपको integration करने के लिए meta tag यूश करना है, और हाँ एक चीज़ यहाद रखना, last में आपको guys इनका, देखे, आपको क्या बोलते है, facebook का एक id भी डालना रहा था, ठीक है, वो id में दिखा नहीं सकता है, यहाँ लेकिन आपको simply वो एक id भी enter करना पड़ता, तो आप यहाँ पे देख सकते हो एक और यह दो, यह दो website है, guys इसमें बहुत अच्छे से बता है, आपको बस एक बर यहाँ पे visit करना है, ठीक है, मैं इसका link आपको नीचे description में दे दूँगा, आप इन दोनों को अच्छे से पड़े, आपका open graph के title URL, तो वो simply as a link ही आएगा भी इसका best part है, इस पर मैं कहीं पे भी click होंगा, तो मेरा website क्लिक हो जाएगा, I mean वो open हो जाएगा, so आयो guys आपको वीडियो पसंद आयोगा, और हाँ मेरे बहुत पहले मैंने WordPress में एक free बनाया था, तो इसका भी अगर मैं आपको source code दिखा हो तो guys यही बस आपको बस इतना ही गीने चुने 5-6 property meta tag के add करने है, and this is it आपका Facebook integrate हो जाएगा आपके website के साथ, so आयो guys आपको मेरे वीडियो पसंद आओगा, अगर आपको मेरे वीडियो थोड़ा से ही पसंद आओगा, तो please इस चैनल को subscribe करना बिलकुल मत बिले, इस सर्च ना करना पड़े, और अगर आपको कुछ doubt हो तो आप बेफिकर हो के नीचे comment कर सकते हो, मैं आपकी जरूर help करूँगा, so till then guys, thank you so much, take care.